Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से फेशियल जैसा ग्लो आप दही से कैसे लेके आ सकते हो वो बताऊंगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो मैंने दही लिया है। दही आपको पता है कि हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा वाइट करता है, साथ साथ में हमारी स्किन पे ग्लो भी लेके आता है। तो आपको इस तरीके से सबसे पहले दही ले लेना है। दही बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और बहुत ही हेल्दी होता है। गर्मियों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है, ये रेमेडी होने वाली है हमारे बॉडी के लिए, साथ साथ में चेहरे के लिए। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से दही ले लेना है। दही इस टाइम मैंने नॉर्मली जमा रखा था रात को और ये सुबह मैं ट्राई कर रही हूँ इस रेमेडी को। तो दही आप देख सकते हो थोड़ा पतला है इस तरीके से। आप अगर इसको फ्रिज में रखोगे ना तो ये थोड़ा दही गाढ़ा भी हो जाएगा, बट अभी इसको मैंने फ्रिज में नहीं रखा था, नॉर्मली ले लिया दही वैसे ही। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको बड़े साइज़ की थोड़ी सी कटोरी ले लेनी है और फिर बड़े साइज़ की कटोरी लेने के बाद आपको कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लेना है और फिर उसको इस तरीके से कटोरी के अंदर थोड़ा डिप कर देना है कपड़े को। तो कपड़े को मैंने डिप कर दिया है इस तरीके से, आप ये देख सकते हो। तो अब इसमें जो मैंने दही लिया था ना, दही को हम डाल देंगे और दही का जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ना उसको निकाल लेंगे। तो दही की केवल आपको क्रीम बनानी है और फिर उसके बाद इसको ट्राई करना है। दही के पानी का यूज़ नहीं करना है आपको रेमेडी बनाने के लिए। और प्लीज़ एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और फेशियल जैसा ग्लो हो जाएगा घर पे ही। आपको कोई भी रुपये खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। दही ऐसी चीज़ है जो हर के घर में ही होती है और दही हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। ये वेट लॉस के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर आप दही सुबह सुबह खाते हो ना तो स्किन को ग्लो का बनाती है। साथ साथ में ये आप अगर वज़न कम करना चाहते हो तब आपको सुबह सुबह दही ज़रूर खाना चाहिए। बहुत ही ज़्यादा साइंटिफिक अप्रूवल है कि दही खाने से बहुत ही अच्छी तरीके से शरीर में हमारी बीमारियाँ ख़त्म होती है और वेट भी लॉस होता है। तो इस तरीके से जितना भी एक्स्ट्रा पानी था ना मैंने निकाल दिया, आप ये देख सकते हो। और इस टाइम खट्टा दही नहीं लेना है आपको, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। चेहरे पे कभी भी आपको खट्टा दही नहीं लगाना है, यूज़ नहीं करना है। इस तरीके से दही था ना नॉर्मल टेस्ट का है बिल्कुल, मैं अभी आपको बता देती हूँ ये चीज़ भी। तो इस तरीके से इसका पानी को तो हटा देंगे और अब दही को देख लेते हैं। तो दही ना क्रीम फॉर्म में बिल्कुल आ चुका है, तो इस दही का ही आपको यूज़ करना है। आप ये देख सकते हो जो कपड़े के साइड में ना उस तरीके का दही हो जाना चाहिए। तो दही को मैंने इस तरीके से कटोरी में ट्रांसफ़र कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी नहीं है दही में। तो इसी तरीके से आपको ट्राई करना है और इस तरीके से बनाना है आपको। तो दही जो मैंने लिया था ना, जो इस तरीके से क्रीम बना ली है दही की मैंने, उस दही को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और इस दही की मैं आपको दो रेमेडीज़ बताऊंगी, स्क्रबर और कैसे आप पैक बना सकते हो वो। तो सबसे पहले तो आपको पूरे दही को ही अच्छी तरीके से फेंट लेना है, बिल्कुल इसका टेक्सचर आपको सॉफ्ट कर लेना है। और मेरी थोड़ी बोलने की स्पीड तेज़ है, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो ये देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से दही को फेंट लिया है। तो दही को फेंटने के बाद अब इसको ना ट्रांसफ़र कर लेंगे दो कटोरियों में। तो जो मैं ब्लैक कटोरी में ट्रांसफ़र कर रही हूँ ना वो तो स्क्रबर होने वाला है और साथ साथ में जो थोड़ा सा बच रहा है दही वो हमारा फेशियल पैक होने वाला है। तो सबसे पहले स्क्रबर में आपको डाल देना है गुलाब जल। गुलाब जल अभी क्या हो रहा है ना कि अभी गर्मियाँ चल रही हैं, पसीने सभी के आता है, स्वेटिंग सभी की होती है। तो क्या होता है जो हमारे बॉडी की और जो फेस की जो स्किन है ना वो बहुत ही ज़्यादा रिंकल फुल हो जाती है और साथ साथ में हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा पसीने से डिहाइड्रेट भी हो जाती है। तो आपको वही आप कैसे कर सकते हो इसको बिल्कुल हाइड्रेटेड स्किन को और कैसे आप स्किन को बिल्कुल टाइट कर सकते हो वो बताऊँगी। तो ये इस तरीके से आपको रोज़ वाटर का यूज़ कर लेना है उसी चीज़ के लिए। और ये मैंने दही और रोज़ वाटर अच्छी तरीके से कर दिया है मिक्स।
इसको गुलाब जल भी बोलते हैं और कुछ लोग इसको रोज़ वाटर बोलते हैं। तो अब इस जो मैंने ये रोज़ वाटर और ये देख सकते हो दही का बनाया ना बैटर स्क्रबर के लिए, उसको फ्रिज में रख देना क्योंकि सबसे पहले इंस्टेंट आपको वही लगाना है तो वो बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए। और ये देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से अभी जो दही है ना उसका हम बनाने वाले हैं फेशियल पैक। तो इसमें डालेंगे हनी। हनी आपको पता है स्किन को वाइट करने में बहुत ही अच्छा काम करता है, ब्राइट करता है, टाइट करता है स्किन को। तो इस तरीके से हनी डाल देनी है। अगर आपके गर्मियों में ना पिंपल्स होते हैं हनी की वजह से तो आप ना स्किप कर सकते हो हनी को, नहीं तो नहीं होते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, आप हनी ले सकते हो इस तरीके से। तो अब इसमें थोड़े से डालेंगे हम टर्मरिक। टर्मरिक आपको इस तरी-, इस टाइम कस्तूरी हल्दी लेनी है। नॉर्मल हल्दी भी आप ले सकते हो, पर हल्दी की वाली क्वांटिटी बिल्कुल कम होनी चाहिए। जो आप सब्जियों में डालते हो ना उसकी क्वांटिटी बिल्कुल आपको ना के बरोबर रखनी है। डालना है बट बहुत ही कम डालना है। तो इस तरीके से मैंने कस्तूरी हल्दी ली थी तो चुटकी भर डाल दी थी। इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और बहुत ही आसान तरीके से ये पैक भी बन के तैयार हो चुका है। तो आपने खुद देखा, कोई भी इसमें झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी टाइम नहीं लगने की ज़रूरत है, बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। वीडियो थोड़ा सा बड़ा इसलिए बन रहा है क्योंकि मैंने, मेरे को आपको पूरी चीज़ें समझानी पड़ रही हैं। जो भी चीज़ आप लगाते हो ना उससे पहले वो स-, समझनी भी चाहिए। तो अब ये स्क्रबर तो पहले आप देख सकते हो मैंने फ्रिज में रख दिया, तो सबसे पहले उसको अप्लाई करेंगे। और जब तक ये स्क्रबर मैं अप्लाई करूँ ना तब तक मैंने जो फेशियल पैक था ना उसको रख दिया है दही वाला। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से नॉर्मल मैंने चेहरे पे कुछ भी नहीं लगाया, नॉर्मल अब दही लगा रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा चिल्ड है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा और रिलीफ पहुँचा रहा है स्किन को। तो आपको पूरे चेहरे पे लगा लेना है इसको। आप नेक, अगर आपकी डार्क नेक की प्रॉब्लम है तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हो, अगर आपकी स्किन ड्राई है तब इसको ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देता है ये। तो इस तरीके से ना आपको इसकी स्क्रबिंग कर लेनी है पूरे चेहरे की और मसाज करनी है अच्छे तरीके से। तो इसको मसाज करने के बाद आपको पाँच मिनट के लिए रखना है चेहरे को इस तरीके से सुखाकर। और आपको इस टाइम आप जब भी इसको ट्राई करो ना तब आपको फ़ैन की हवा में ही रहना है ताकि थोड़ा सूख सके और बहुत ही अच्छी स्किन आपकी हो सके। जो जितनी भी रूखी बेजान स्किन होगी ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, डेड स्किन बिल्कुल हट जाएंगे। तो ये देख सकते हो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये मैंने टिश्यू पेपर लिया इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको ले लेना है, आप देख सकते हैं इससे जितनी भी डर्ट होगी ना वो बिल्कुल निकल जाएगी। तो ये देख सकते हैं मैंने हटाया है, ये रिमूव किया है, तो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है स्किन, बहुत ही अच्छी ग्लोइंग और बहुत ही अच्छी स्किन हो जाती है ये इस तरीके से अगर आप ट्राई करोगे तो। तो मैं इस तरीके से टिश्यू पेपर की हेल्प से लगा निकाल लूँगी पूरे को। आप चाहो तो कॉटन पैड ले सकते हो। तो इस तरीके से जितनी भी गंदगी है ना वो निकल चुकी है, आप ये देख सकते हो स्क्रबर ने कितना अच्छा काम किया है। तो इस तरीके से आपको स्क्रबर कर लेना है, स्क्रबिंग कर लेनी है अपने चेहरे की। और टिश्यू पेपर आपके पास नहीं है इस तरीके से, ये नॉर्मली मैंने चेहरे वाला जो हम लगाते हैं वही वाला मैंने टिश्यू पेपर का यूज़ किया है। तो इस तरीके से अगर आपके पास ये नहीं है तो नॉर्मल आप ना कोई भी कॉटन का कपड़ा ले सकते हो और उससे भी पूरे चेहरे को आप इस तरीके से हटा सकते हो, उसको पोंछ सकते हो। तो मैंने पूरा हटा लिया। तो आप देख सकते हो ग्लो कितना अच्छा आया है। सबसे पहले तो आपको इस तरीके से लगा लेना है स्क्रबर। स्क्रबर को लगाने के पाँच मिनट बाद आपको ये पैक लगाना है। तो इस तरीके से मैंने ब्रश की हेल्प से आपको पैक लगा लेना है। पैक भी बिल्कुल ठंडा है क्योंकि इसको भी मैंने आपको बता दिया था फ्रिज में रखा है। तो ये फ्रिज में मैंने निकाल लिया था, फिर इसको लगाया इस तरीके से।
ये इतना अच्छा आपको ग्लो देगा ना, glowing skin बनाएगा कि आप खुद भी शॉक हो जाओगे, बिल्कुल ग्लासी स्किन बनाएगा। और आपको अगर कोरियन जैसी स्किन टोन चाहिए, गर्ल्स जैसी, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। नॉर्मली इसको लेडीज़ भी लगा सकते हो और जेंट्स भी लगा सकते हैं। इसको फिफ्टीन प्लस से ऊपर वाले लोग लगा सकते हो आराम से। तो ये देख सकते हैं अच्छे तरीके से आप इसको हाथों पे भी इस तरीके से हाथ और पैरों पे लगा सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। मैंने नेक और चेहरे पे तो इस तरीके से आप देख सकते हो लगा लिया है, अप्लाई कर लिया है। तो मसाज भी कर लेना है इसकी सर्कुलर मोशन में। तो देख सकते हो दस मिनट तक मैंने रखा था और फिर इसकी मसाज भी कर ली है। तो ये मैंने दोबारा आप देख सकते हो वेट वाला कॉटन पैड लिया इस तरीके से, जिसको आप टिश्यू पेपर भी बोलते हो, वो लिया है। तो उसकी हेल्प से आपको सबसे पहले तो इसकी हट इसको पूरे को रिमूव कर लेना है, हटा लेना है। और फिर आपको ना इसको ठंडे पानी से धुलना है चेहरे को। तो सबसे पहले तो आपको एक साथ ही आपको नहीं धुलना है, पानी से वॉश नहीं करना है चेहरे को, इस तरीके से भी इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आपको रिमूव कर लेना है इस तरीके से और उसके बाद आपको चेहरे को धुलना है पानी से। पानी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। गर्मियों में है ये हैक आपको बहुत ही अच्छा मदद करेगा, बहुत ही अच्छा हेल्पफुल रहेगा आपकी स्किन को बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट glowing skin बनाने के लिए। जैसा भी आपका स्किन टोन है उसी पे बहुत ही अच्छा सूट करेगा ये। तो इस तरीके से आपको हटा लेना है कॉटन पैड से और अब इसको ना अच्छे तरीके से आपको चेहरे को धुल लेना है। तो आप देख सकते हो चेहरे पे कितना अच्छा ग्लो आ रहा है। तो अगर आपको रेमेडी अच्छी लगी तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हफ्ते में आप इसको चार से पाँच बार ट्राई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।